नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का StudyGlows पर। 1962 के अंदर जब हम लोगों ने चाइना से वॉर किया था, उसके बाद में हम लोगों को यह चीज समझ में आ चुकी थी कि हमको कहीं ना कहीं हथियारों के अंदर मॉडर्नाइजेशन करना पड़ेगा, अपनी वेपन्स को अपग्रेड करना पड़ेगा। जो ट्रेडिशनल हम लोग वेपन्स इस्तेमाल कर रहे हैं उसके अंदर कहीं ना कहीं अपग्रेडेशन की जरूरत है। लेकिन उससे ज्यादा जरूरी था कि डिफेंस सेक्टर के अंदर हम लोग एफडीआई जो है इसको इनवाइट करें। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत कम था पहले, उसको हमने इनवाइट किया और धीरे-धीरे मॉडर्नाइजेशन करने की तरफ हम लोग बढ़ते चले गए। उसका सीधा संबंध हम लोग ये कह सकते हैं कि राफेल जैसे जो हाई टेक्निक जो विमान है उनको हमने इंपोर्ट किया फ्रांस से, लगभग 32 जो फाइटर जेट्स हैं वो हमारे पास में आए। ऐसे बहुत सारे हथियार हैं जो कि आज भारतीय सेना के अंदर शामिल हैं। हमने बहुत सा बजट जो है वो खर्च किया है, बहुत सा पैसा खर्च किया है, तब जाकर आज हम लोग इतना मॉडर्नाइज हो पाए हैं। हम लोगों ने कई ऐसे हथियार, जैसे रिसेंटली आप लोगों को पता होगा कि रशिया से हमने एस फोर हंड्रेड जो है उसको इंपोर्ट किया, जैसे इसराइल का आयरन डोम है, उसी तरीके से एक हमारे पास में भी हथियार है एस फोर हंड्रेड। भले ही हमने रशिया से उसको इंपोर्ट किया हो, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे पास में वो हथियार है तो सही। लेकिन धीरे-धीरे हम लोगों को ये चीज और समझ में आ गई कि हम लोग जब भी, जब तक इसके अंदर इंडिजीनियस नहीं होंगे, इंडिपेंडेंट नहीं होंगे, तब तक कोई भी काम जो है वो नहीं चल पाएगा। हम लोगों को आज नहीं तो कल इसके अंदर इंडिपेंडेंट होना पड़ेगा। लेकिन एक न्यूज़पेपर का article the Times of India ने हाल ही में पब्लिश किया, has Modi given up on modernisation India's armed forces. क्या वाकई में Modi जो है वो अब गिव अप कर चुके हैं, वो मॉडर्नाइजेशन नहीं करेंगे आर्म फोर्सेस के अंदर, वेपन्स के ऊपर जो है वो अब खर्चा नहीं करेंगे। और ये इस बात से सिद्ध होता है, ये इस बात से प्रमाणित होता है कि रिसेंटली जब बजट आया और बजट 2024 के अंदर बजट का जो अलोकेशन है फॉर डिफेंस उसके अंदर कमी की गई और खास तौर पर मॉडर्नाइजेशन जितने भी हथियार है उनको हम लोगों ने इन्वॉल्व नहीं किया। डिफेंस बजट 2024 हाईलाइट्स की बात करें तो Nirmala Sitharaman allocates 6.21 lakh crore to defence ministry. ये जो 6.21 लाख करोड़ का आप लोग आंकड़ा देख रहे हैं ये पहले की बजाय कम है, इसके अंदर डिक्रीज जो है वो हमने किया है। पहले ये जो बजट था ये छह लाख चालीस हजार करोड़ का था, तो इतना जो है वो इसके अंदर डिक्रीमेंट आया। एक लाइन और लिखी हुई है, defence union budget 2024 FM Nirmala Sitharaman defence budget speech highlights this defence allocation represent 12.9% of the total budget. मतलब जो भी बजट पेश हुआ है उसका 12.9% जो है वो क्या है, डिफेंस बजट है।
चलिए, आप लोग हमारे 10,000 एमसीक्यू बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। मैं आप लोगों को एसएससी के लिए, आप लोगों को रेलवे के लिए प्रिपेयर करूंगा, जितने भी वनडे एग्जाम है उनके लिए मैं प्रिपेयर करूंगा। और खास बात है कि मैं आप लोगों को हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस जो है वो पढ़ाने वाला हूं। इन लेक्चर्स के अंदर हम लोग एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे। ये मान के चलिएगा कि जो एमसीक्यू मैंने यहाँ पे प्रैक्टिस करवाए हूबहू आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। जीके जीएस का जो पार्ट है, खासतौर पर रेलवे एनटीपीसी के अंदर देखिए, जबरदस्त तरीके से सीबीटी, सीबीटी, सीबीटी वन और सीबीटी टू के अंदर है। तो आप इस बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। 12 अगस्त से हमारा ये बैच शुरू हो रहा है। 10,000 आप लोग कूपन कोड यूज करके डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर इसको अवेल कर सकते हैं। शुरुआत के कुछ ही स्टूडेंट्स के लिए ये ऑफर जो है वो अवेलेबल होगा। लेकिन हमारी पढ़ाई के अंदर, हमारे बिजनेस के अंदर एक बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन आज हो चुका है और वो कौन सा है? पोर्नोग्राफी का है। ये जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनके द्वारा भारत के अंदर परोसा गया है, जिससे आज भारतीय युवा काफी फ्रस्ट्रेटेड है, काफी परेशान है, वो अपनी स्टडीज के ऊपर, बिजनेस के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहा है। तो मैंने आप लोगों के लिए एक चैलेंज लिया था, 75 डेज का हार्ड चैलेंज, जिसमें 75 टेक्निक्स मैंने आप लोगों को बताई थी कि कैसे आप लोग इससे निकल सकते हैं। इन टेक्निक्स की मदद से आप लोग पोर्नोग्राफी की आदत जो है, एडिक्शन, उससे बाहर निकल सकते हैं और अपने स्टडीज और बिजनेस के अंदर अच्छा कर सकते हैं। तो एक बार आप लोग क्या कीजिएगा, एप्लीकेशन को जरूर विजिट कीजिएगा और वहां पर इस कोर्स के साथ में अवेल कर सकते हैं। राजनाथ सिंह जो है उनका एक मैं ट्वीट दिखाता हूं आप लोगों को। As far as the allocation of Ministry of Defence is concerned, I thank to Finance Minister for giving the highest allocation to the tune of rate 6.21। तो 6.21 लाख करोड़ का बजट जो है वो रिसेंटली पास हुआ, which is 12.9% of total budget. पूरे बजट का 12.9% है। ये बात मैंने पहले भी आप लोगों को बताई, लेकिन प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो जो है पीआईबी की साइट पर इन्होंने एक ट्वीट के साथ में इस चीज को बताया भी था, वहां पर इसका स्क्रीनशॉट था, ठीक है। The capital outlay of 1.72, 1.72 crore जो है ये इसके अंदर कैपिटल आउटले था। एक चीज मैं आप लोग को और बताता हूं, congratulation to finance minister Nirmala Sitharaman presenting an excellent and outstanding full year budget 2024-25, which will help in moving towards making prosperous and self reliant. ये यहां पर एक चीज आपको ध्यान में देने वाली बात है, विकसित भारत एक वर्ड जो है वो यूज किया गया था, inspired by PM Shri Narendra Modi. तो विकसित भारत की जहां पर बात की जा रही है in terms of defence sector, हम लोग पहले इंडिजीनियस नहीं थे, हम लोग हर चीज के लिए इंपोर्ट करते थे। छोटा सा अगर कोई वेपन भी हमको करना हो, यूज करना हो, तो हम लोग उसको इंपोर्ट करते थे। लेकिन आज हम लोग विकसित भारत की तरफ बढ़ रहे हैं, हम वेपन जो है इनको मॉडर्नाइज कर रहे हैं। और आप लोग को जानकर ताजुब होगा कि हम लोग 17 परसेंट, सत्रह प्रतिशत इंडिजीनियस वेपन जो है वो आज बनाने लग गए हैं। लेकिन क्या इसका नुकसान हमको हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। सुनिएगा, आज अगर मान लीजिए कि इसराइल और ईरान के बीच में युद्ध छिड़ रहा है, तो इसराइल क्यों आगे है? क्योंकि उसके अंदर मॉडर्नाइज, उसके पास में मॉडर्नाइज वेपन्स हैं, आयरन डॉम उसके पास में है, जिसको उसने यूएसए की मदद से बनाया है। तो जब तक हम लोग बाहर की किसी कंट्री की टेक्नोलॉजी को इंडिया के अंदर नहीं लेके आएंगे, जब तक परमिशन नहीं देंगे, तब तक हम लोग मॉडर्नाइज नहीं हो पाएंगे। और अभी जितनी भी एफडीआई की जो कंपनियां हैं उनका 74% जो है वही हम लोग अलाउ करते हैं। मतलब बेसिकली बात यह है कि कुछ समय के अंदर हो सकता है कि जो बाहर की बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो इंडिया के अंदर इन्वेस्ट करने से मना कर दे। इसका जो एक घाटा है वो भारत को लग सकता है। जो नई टेक्नोलॉजीज है वो हो सकता है कि भारत के पास में नहीं आए। मैं आप लोगों को कुछ जो है ग्राफ दिखाता हूं, यहां पर देखिएगा। अगर हम लोग 2024-25 की बात करें तो यहां पर जो बेसिकली ग्रोथ है उसके अंदर कहीं ना कहीं कमी हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो डिफेंस बजट जो है वो आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि जो कि पहले छह लाख चालीस हजार करोड़ का था, वो अब थोड़ा सा घट के कितना हो चुका है, 6.21 लाख करोड़ जो है वो हो चुका है। अब बेसिकली बात क्या है कि ये पूरे जीडीपी का है कितना। पहले ये पूरी जीडीपी का हुआ करता था लगभग 2% से भी ऊपर, 2% से भी ऊपर। जैसे आप लोग यहां पर देखिए 1985 के अंदर अगर हम लोग देखें तो आप लोग पाएंगे कि ये पूरे जीडीपी का लगभग 3.5% हुआ करता था। मतलब डिफेंस का जो बजट है वो ऑल और जीडीपी का 3.5% हुआ करता था। धीरे धीरे इसके अंदर डिक्रीमेंट जो है वो हमको देखने को मिला। और अगर हम लोग देखें 2019 के अंदर तो ये 2.5 के आसपास में है। लेकिन फिर क्या हुआ, ये अब इस बार जो है वो 1.89% पर आ चुका है। तो पूरी हमारी जीडीपी का 2% से भी कम जो है वो डिफेंस बजट हो चुका है। हम लोग डिफेंस बजट के अंदर धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, कमी कर रहे हैं। अब ये जो कमी है वो हमको कहीं ना कहीं नुकसान दे सकती है, किसके अंदर, मॉडर्नाइजेशन के अंदर। अगर हम लोग को मॉडर्नाइजेशन करना है तो डिफेंस बजट जो है वो बढ़ाना पड़ेगा। Modi big push in recent years has been to increase indigenous defence production. Modi ji ने हाल ही के अंदर ये अनाउंस किया था विकसित भारत के एक कैंपेन के तहत कि हम लोग इंडिजीनियस जो है वो डेवलप करेंगे। अच्छी बात है क्योंकि डोमेस्टिकली अगर हम लोग इंडिपेंडेंट रहेंगे तो हमको दूसरे देश पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। और इसके रिजल्ट्स ये सामने निकल कर आएंगे कि local defence production grew nearly 17% in the past financial year and is up to 60% since 2019-20। तो बेसिकली हम लोग इंडिजीनियसली जो डेवलप कर रहे हैं वो 17% के आसपास में पहुंच चुका है। तो इसका ये जो है इफेक्ट है। अच्छा, यहां पर एक हथियार जो है वो आप लोग देखिए, एक आर्मी मैन ने एक हथियार जो है वो पकड़ा हुआ है, इसका नाम है कार्ल गुस्टाफ। तो कार्ल गुस्टाफ जो है वो एक हैंड ग्रेनेड है। हम लोग ये कह सकते हैं, ग्रेनेड मतलब ग्रेनेड नहीं कहेंगे, हम लोग ये कहेंगे कि बेसिकली ये एक ऐसा इक्विपमेंट है, वेपन है, जिसको कंधे पर लगाकर मिसाइल जो है छोटी वाली वो दाग सकते हैं इससे।
ठीक है, रॉकेट लॉन्चर हम लोग कहते हैं इसको। तो रॉकेट लॉन्चर जिसको हम लोग इंडिजिनियसली समझते हैं, बेसिकली हमारे भारत के अंदर वो विकसित नहीं है, स्विट्जरलैंड से हम लोग इंडिपेंडेंट करते हैं, जो है इंपोर्ट करते हैं। तो स्विट्जरलैंड से हम लोग इसको इंपोर्ट करते हैं। अब भारत के अंदर केवल और केवल एकमात्र हमारे पास में जो मॉडर्नाइज हथियार है ये लॉन्चर के तौर पर, वो हमारे पास में कार्ल गुस्ताफ है। अब हमको जरूरत है कि बजट के अंदर थोड़ा सा और इंक्रीज जो है वो किया जाए, हथियारों का मॉडर्नाइजेशन किया जाए और ऐसे हथियार जो है वो भारत के अंदर बनाए जाए। तो गवर्नमेंट को यहां पर थोड़ा सा जो है वो स्ट्रगल फील होता है कि आखिरकार हम लोग कब तक जो है इन चीजों को इंपोर्ट करेंगे। मॉडर्नाइजेशन के लिए हमको बजट जो है वो बनाना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। It's hard to imagine exactly which enterprising profiteer would be attract by the peanuts. मतलब बेसिकली बात यह है कि जो एफडीआई आता है वो एफडीआई किसको देखकर आता है? भारत की, भारत के अंदर कोई विदेशी कंपनी अगर इन्वेस्टमेंट करेगी तो ये देखेगी ना कि यार मुझे कितना मुनाफा होगा, मुझे कितना जो है वो एरिया वहां पर मिलेगा। अगर ऑलरेडी हम लोग इतना ही डेवलप कर लेंगे, देखिए हम, मैं इसके विरुद्ध नहीं हूं, मतलब ये जो आर्टिकल है वो बेसिकली क्या कहना चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है कि हमको जो इंपोर्ट है टेक्नोलॉजी वो भी करनी पड़ेगी और इंडिजीनियस जो स्वदेशी हमारी टेक्नोलॉजी है उसको भी इंप्रूव करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए हमको बजट जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ाना ही पड़ेगा और बजट नहीं बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं हमको नुकसान जो है वो हो सकता है, क्योंकि आगे आने वाला, आने वाला समय जो है वो बहुत क्रिटिकल है, खासतौर पर पाकिस्तान और चाइना के साथ में। तो ये न्यूज़पेपर के अंदर आर्टिकल जो है वो अभी पब्लिश हो रहे हैं कि क्या वाकई में Modi जी जो है वो मॉडर्नाइजेशन से गिव अप कर चुके हैं। ठीक है, अब ये देखिए, जैसे सर्जिकल स्ट्राइक की हम लोग बात करें, देखिए सर्जिकल स्ट्राइक हम लोगों ने की, उसके अंदर मॉडर्न वेपन हम लोगों ने इस्तेमाल, बड़ा जबरदस्त स्ट्राइक था वो, पाकिस्तान को मुंह की इसके अंदर खानी पड़ी थी। अब, अब हमको जो है वो और थोड़ा सा अपग्रेड होना पड़ेगा। जैसे ओसामा बिन लादेन को यूएसए जो है वो पाकिस्तान के अंदर मार, आके मारता है, उसके पास में जो हेलीकॉप्टर्स थे वो बड़े जबरदस्त थे, वो हमारे पास में भी हैं, क्योंकि उनके पास में टेक्नोलॉजी बड़ी हाई थी, पाकिस्तान के अंदर जाकर मार दिया। तो आज हमारे पास में भी हमको जो है वो मॉडर्नाइज करने की जरूरत है, इसके लिए बजट जो है उसकी भी जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो बेसिकली क्या हुआ कि हमको थोड़ा सा और जो है इंप्रूवमेंट की जरूरत है इसके अंदर। चलिए, आप हमारे टेन थाउजेंड एमसीक्यू बैच के साथ में जरूर जुड़िएगा। इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस जो है मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूं। बारह अगस्त से हमारा ये बैच शुरू हो रहा है। जो भी वनडे एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं और जीके जीएस को अगर आपकी कमजोर है तो मेरे साथ में जुड़िएगा, मैं जबरदस्त तरीके से आप लोग को प्रिपेयर करवाऊंगा। कूपन कोड टेन थाउजेंड आप लोग को यूज करना है, इसकी मदद से आप लोग को डिस्काउंट प्राइस के अंदर अवेलेबल होगा। सेवेंटी फाइव डेज का हार्ड चैलेंज है, आप लोग पोर्नोग्राफी से कैसे क्विट करें, सेवेंटी फाइव टेक्निक्स मैंने आप लोग को बताई है, सेवेंटी फाइव रियल स्टोरीज मैंने आप लोगों को बताई है। ठीक है, तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन के अंदर, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।